हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की 10 बड़ी अपडेट्स, 10 बड़ी खबरें आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। और दोस्तों आज है 7 फरवरी 2021। तो आज दोस्तों कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर मैं आया हूँ। तो कॉलेज किस दिन से खुलेंगे तो वो मैं आपको यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा, ठीक है, जिससे कि आपको ज़रा भी कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है। किस दिन से कॉलेज आपके खुलेंगे, क्या-क्या वहाँ पे, अ, सावधानी बरतनी है, सब कुछ वहाँ पे बताया गया है। और वो नोटिफिकेशन आपको मैं Telegram के ऊपर भी अवेलेबल करवाऊंगा, ठीक है। तो ये दोस्तों नोटिफिकेशन जो है आया हुआ है और कॉलेजों के लिए बड़ी अपडेट है, क्योंकि, अ, बिल्कुल कंफर्म होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वैसे न्यूज़पेपर में ही आता है बट ऑफिशियल नोटिफिकेशन से बिल्कुल कंफर्म हो जाता है कि कब से क्या होगा, पूरा डिटेल में वहाँ पे बताया होता है। ओके, और दोस्तों ये एग्ज़ाम अब इस दिन होगा, कुछ अपडेट आई है Hpu की तरफ से और डेट शीट कौन-कौन सी आई हुई है तो वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। ओके, तो इसके अलावा दोस्तों और भी अपडेट्स आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी, तो वीडियो को अच्छे से देख लेना। ओके, और कल मैंने दोस्तों वीडियोस अपलोड की थी 3-4, अ, यूजी की डेट शीट के लिए, तो उनकी थोड़ी क्लैरिटी पता नहीं, मतलब साफ़ नहीं दिख रही थी वो वीडियोस, तो पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई थी कल। तो अभी मैं आपको यहाँ पे डिटेल में थोड़ा सा बताने वाला हूँ कि कौन-कौन सी डेट शीट है, क्योंकि आप सभी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो अभी भी कि कौन सी डेट शीट है, कौन सी डेट शीट नहीं है। हालांकि मैंने थंबनेल के ऊपर बाहर लिखा हुआ है कि कौन सी डेट शीट है, बट आपको फिर भी मैं यहाँ पर एक बार इसे कंफर्म करवा दूंगा। ओके, चलो शुरू करते हैं दोस्तों पहली अपडेट से। तो ये रही कोरोना और एक की मौत, 41 शिक्षकों गैर शिक्षकों समेत 87 पॉजिटिव। तो यहाँ पर देखते हैं कहाँ पे कितने केसेस दोस्तों आए हुए हैं। तो मंडी ज़िले में 59, कांगड़ा 5, हमीरपुर 3, सोलन 5, शिमला 6, ऊना 2, सिरमौर 3, बिलासपुर 2, किन्नौर और कुल्लू में एक एक मामला सामने आया है। इसके साथ ही प्रदेश में संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है 57,851 पहुंच गया है। सक्रिय मामले घटकर 497 रह गए हैं। अब तक 56,367, अ, संक्रमित ठीक हो चुके हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर अपडेट है आपकी कोरोना की। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों मनमानी फीस नहीं वसूल पाएंगे निजी स्कूल, बजट सत्र में एक्ट होगा संशोधित। उन्नीस सौ सत्तानवे में बने एक्ट के संशोधन को कैबिनेट की मंजूरी। विधि विभाग के पास पहुंचा मामला, निजी स्कूलों का हो सकता है हो सकेगा ऑडिट, फीस निर्धारण में शामिल होंगी कमेटियां। तो निजी कॉलेज और विश्वविद्यालय भी ही आते हैं शिक्षण संस्थान नियामक आयोग के दायरे में। वर्तमान एक्ट के तहत निजी स्कूलों की फीस तय करने को लेकर कोई प्रावधान नहीं। तो ये यहाँ पर अपडेट है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में बीते दिन कैबिनेट बैठक में इस पर अनौपचारिक बातचीत हुई। कैबिनेट ने शिक्षा विभाग को एक्ट में बदलाव को, अ, की जो है हरी झंडी दे दी है। विभागीय अधिकारियों ने सरकार से मंजूरी मिलते ही विधि विभाग को मामला भेज दिया है। संभावित है कि बजट सत्र में संशोधन को मंजूरी दे दी जाएगी। तो ये दोस्तों यहाँ पे कुछ अपडेट है। और चलिए दोस्तों अभी नेक्स्ट अपडेट आपको मैं बता देता हूँ। तो ये रही दोस्तों ये आप चेक यहाँ पे कर लो कि L L M L L M का जो second semester paper X health laws and paper X victimology था, पहले शेड्यूल था पाँच फरवरी को, ओके, दो से पाँच टाइम था इसका, पाँच फरवरी को होना था, बट उसे पोस्टपोन कर दिया गया था रेन फॉल की, आ, हाँ स्नोफॉल की वजह से, ओके, हैवी ज़्यादा स्नोफॉल वहाँ पे हो रहा था तो उसे पोस्टपोन कर दिया गया था। तो अब ये एग्ज़ाम जो है आपका होगा नौ फरवरी दो से पाँच, ठीक है, नौ फरवरी को होगा आपका दो से पाँच बजे तक। और दोस्तों एक और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप अभी चाहते हो कि मैं पीजी वालों का बताऊँ, क्योंकि जैसा कि मैंने यूजी वालों का बताया था सेम टू सेम वही उनका शेड्यूल है एग्ज़ाम का, तो आप कमेंट करके बताइएगा पीजी वाले जाना चाहते हैं कि नहीं, कि उनके एग्ज़ाम कब हो सकते हैं एग्जैक्ट, थोड़ा मैं आपको आइडिया दे सकूँ तो, ठीक है। तो आप कमेंट करके बताना, तभी मैं पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के लिए वीडियो बनाऊँगा कि उनका एग्ज़ाम अभी कब तक हो सकता है कंडक्ट, ओके। तो जैसा कि मैंने यूजी का बताया था कि पंद्रह के बाद कभी भी आपका एग्ज़ाम, और स्पेशली फिर उससे वाली नेक्स्ट वीडियो में बताया था कि इक्कीस बाईस से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकते हैं, तो वैसा ही दोस्तों यहाँ पे शेड्यूल कुछ देखने को मिला है हमको Hpu की तरफ से, ओके। तो पीजी वाले भी अगर जानना चाहते हैं कि कब तक उनका एग्ज़ाम पॉसिबल है तो कमेंट जरूर करना, उसके बाद मैं वीडियो बना दूंगा आपके लिए, ओके। चलो नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। तो शिमला में तीसरे दिन दोपहर बाद दौड़ी बसें, कसौली में छियालीस घंटे रहा ब्लैकआउट, बर्फबारी में बाधित हैं तीन एनएच और दो सौ इक्यासी सड़कें, तीन सौ पचास रूट ठप। तो यहाँ पे यह न्यूनतम तापमान भी यहाँ पे बताया गया कहाँ पे कितना टेम्परेचर था। तो राजधानी शिमला में बर्फबारी के तीन दिन बाद शनिवार दोपहर बाद बसें चलीं। प्रदेश में तीन नेशनल हाईवे दो सौ इक्यासी सड़कें अभी भी बंद हैं, तीन सौ पचास रूटों पर बसें नहीं चल रहीं। कसौली में बिजली गुल होने से छियालीस घंटे ब्लैकआउट रहा। न्यूनतम तापमान में कमी आने पर से जो है प्रदेश के कई क्षेत्रों में सड़कों पर पानी शीशे की तरह जम गया, जिससे पैदल चलना भी मुश्किल हो रहा था। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ठीक। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही दोस्तों। तो एलएलएम की परीक्षा अब नौ फरवरी को होगी। तो ये आपको मैं नो, नोटिफिकेशन भी वहाँ पे बता चुका हूँ दोस्तों, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो Hpu की तरफ से आया हुआ है। तो यहाँ पे भी देख लो, मास्टर इन लॉ परीक्षा जो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की तरफ से बर्फ भारी बर्फबारी के कारण स्थगित कर दी गई थी एलएलएम की, तो अब वो नौ फरवरी को दो से पाँच बजे जो है होगी। तो ये जो है Hpu के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जी एस नेगी ने यह जानकारी दी है और ये दोस्तों आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो वीडियो पोस्ट होने के बाद मैं इस नोटिफिकेशन को पब्लिश कर दूंगा, पोस्ट कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर, ओके। तो दोस्तों एक और बात बता दूं कि जितने भी नोटिफिकेशंस होते हैं, पीडीएफ होते हैं, मैं अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपलोड कर देता हूं, ठीक है। तो आप भी अगर आपको कुछ डाउनलोड करना है नोटिफिकेशन पीडीएफ, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो है अपलोड करता रहता हूँ, ओके। टेलीग्राम चैनल का नाम है Bharat updates. चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही, स्कूलों में हाजिरी की अनिवार्यता नहीं, ऑनलाइन पढ़ाई रहेगी जारी। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में पंद्रह फरवरी से पाँचवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खुलने जा रहे।
स्कूलों के बावजूद ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। विद्यार्थियों पर स्कूल आने पर के लिए फ़िलहाल किसी भी प्रकार का दबाव नहीं बनाया जाएगा। स्कूलों में विद्यार्थी की हाजिरी की अनिवार्यता भी नहीं रहेगी। स्कूल कॉलेजों के नोटिस बोर्ड पर कोरोना संक्रमण से बचाव की एसओपी को चस्पा किया जाएगा। शिक्षा विभाग ने यह व्यवस्था बनाए रखने के लिए सभी स्कूल प्रभारियों को निर्देश जारी कर दिए हैं। बीते दिन राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में लिए गए फैसलों के लिखित निर्देश भी शनिवार को उच्च शिक्षा निदेशालय ने जारी कर दिए हैं। पंद्रह फरवरी से छठी सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खोलने, सरकाघाट उपमंडल के स्कूल आठ फरवरी से खोलने और इकतीस मार्च तक मिड डे मील की योजना को स्थगित करने को लेकर शिक्षा निदेशालय ने सभी जिला उपनिदेशकों को सूचित कर दिया है। और यहाँ पे कहा है कि सभी जो है एसओपी का पालन किया जाए, सभी को जो है एसओपी का पालन यहाँ पे करना है। ओके, तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। दोस्तों ये रही कॉलेजों में नियमित कक्षाएं शुरू करने से पहले परिसर सैनिटाइज। तो कॉलेज परिसर में स्कूल समूहों में खड़े होने पर रोक, गेट पर स्क्रीनिंग के बाद ही मिलेगा प्रवेश। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि शनिवार जो है यहाँ पे कॉलेज में सैनिटाइजेशन पूरा किया जा रहा है कॉलेज को। तो ये यहाँ पर इसके साथ ही कॉलेज परिसरों में जमी बर्फ़ को भी हटाया जा रहा है, क्योंकि दोस्तों ये बात हो रही है आर के एम बी कॉलेज की। ओके, तो कॉलेजों में छात्रावास खोलने पर अभी नहीं लिया है फैसला। ओके, तो मैं आपको एक नोटिफिकेशन भी बताऊंगा दोस्तों अभी, उसमें आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा यहाँ पे। तो शहर के आर के एम बी राज राजीव गांधी महाविद्यालय कोट शहर और सेंटर ऑफ एक्सीलेंस संजौली कॉलेजों में कोरोना से बचाव के लिए खास तैयारियां की जा रही हैं। हर कॉलेज में तीन हज़ार से अधिक विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। कॉलेज परिसर सैनिटाइज किए जा रहे हैं और साथ ही विद्यार्थियों को बिठाने का प्लान भी अन्य कॉलेज से अलग हो अलग होगा। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे जो है किया जा रहा है। और गेट पर जो है थर्मल स्क्रीनिंग हो गई, हैंड सैनिटाइज़र का भी गेट पर ही बंदोबस्त किया जाएगा। कॉलेज परिसर की हर कक्षा सुबह सैनिटाइज होगी। कक्षाओं में विद्यार्थियों के बीच आवश्यक दूरी बनाए रखने के लिए सिटिंग प्लान भी बनाया जाएगा। परिसरों में समूहों में खड़े होने की इजाज़त नहीं होगी। कक्षा कहा कि ऑनलाइन कक्षाएँ भी जारी रहेंगी। और आर के एम बी और संजौली कॉलेज प्रशासन ने अभी छात्रावास खोलने के बारे में फैसला नहीं लिया है। ओके, और आर के एम बी में एक दिन छोड़कर लगेगी कक्षाएं। तो ये भी दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अपडेट है यहाँ पे। और कोटशियारा कॉलेज में कक्षाओं का शेड्यूल तय। तो राजीव गांधी महाविद्यालय की प्राचार्य अनुपमा गर्ग ने बताया कि कर्मचारियों के साथ हुई बैठक में कक्षाओं का शेड्यूल तैयार कर लिया गया है। तीन हज़ार छात्रों वाले इस कॉलेज में तीन ग्रुप बनाए गए हैं। पहले ग्रुप में बीए प्रथम, बीकॉम तृतीय और बीएससी तृतीय वर्ष को शामिल किया है। इस ग्रुप की कक्षाएं सोमवार और मंगलवार को लगेंगी। तो यहाँ पे शेड्यूल दोस्तों बताया गया है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, और यह है दोस्तों कल से खुलेंगे कॉलेज, माइक्रो प्लान से लगेंगी कक्षाएं। अधिक छात्र अधिक संख्या अधिक अधिक छात्र संख्या वाले सूबे के कॉलेज में एक दिन छोड़कर बुलाए जाएंगे विद्यार्थी। दोस्तों अभी मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन बताऊंगा, ठीक है, उसमें बने रहिएगा। तो यहाँ पे ये बताया कि कल से लगेंगी। ओके, Himachal Pradesh में सोमवार से डिग्री कॉलेज में नियमित कक्षाएं लगना शुरू होंगी। इस कॉलेज में प्रिंसिपलों और शिक्षकों की ओर से तैयार माइक्रो प्लान के आधार पर विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। विद्यार्थियों की अधिक संख्या वाले कॉलेजों में एक दिन छोड़कर या सुबह शाम के सत्र में भी कक्षाएं लगाई जा सकती हैं। ओके, और डिग्री कॉलेज चंबा में बिना फेस फेस मास्क आने वाले विद्यार्थी से वसूला जाएगा पचास रुपये जुर्माना। तो यहाँ पे तो जुर्माना भी रख दिया है। तो अभी आपको मास्क सैनिटाइज सैनिटाइज़र हाथों में लगा के जाना है और मास्क फेस मास्क अवश्य लगा के दोस्तों जाना है। तो यहाँ पे उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा ने बताया कि बीते दिनों सभी कॉलेज प्रिंसिपलों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस कर माइक्रो प्लान तैयार करने के लिए कहा गया था। तो ये यहाँ कुछ दोस्तों अपडेट है, ठीक है। अभी मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ जहाँ पे कब से कॉलेज आपके स्टार्ट हैं। ओके, क्योंकि नोटिफिकेशन में बिल्कुल साफ साफ लिखा होता है। तो ये है दोस्तों notification regarding opening of educational institution and hostels in the state. तो हॉस्टल्स के लिए भी बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि कब से खुलेंगे। तो यहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि it is to inform you again that government has directed to reopen the government degree Sanskrit private G I A colleges including hostel. तो दोस्तों यहाँ पे ये कॉलेजेस सभी खुलेंगे, गवर्नमेंट कॉलेज हो गए, प्राइवेट कॉलेज हो गए, जी आई ए कॉलेज हो गए, संस्कृत कॉलेज हो गए, सभी खुलने जा रहे हैं आठ दो दो हज़ार इक्कीस से, यानी कि कल से, इंक्लूडिंग हॉस्टल्स। हॉस्टल्स के साथ ये कॉलेज अभी खुल जाएंगे। ओके, यहाँ पे यहाँ पे कमेंट आते हैं कि हॉस्टल्स कब से खुलेंगे दोस्तों, हॉस्टल्स भी खुल जाएंगे। ओके, कल से यहाँ पे लिखा है इंक्लूडिंग हॉस्टल्स, हॉस्टल्स भी खुलेंगे after winter vacation with the strict compliance of instructions, guidelines, directions, S O P issued from time to time. Okay दोस्तों, ऑफिशियल नोटिफिकेशन इस वीडियो के बाद मैं अपने Telegram चैनल के ऊपर आपको बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि वहां पर आपको सब कुछ बहुत ज़्यादा पेज से इस नोटिफिकेशन में तेरह चौदह पेज से शायद, तो वो आप नोटिफिकेशन मेरे Telegram चैनल से पढ़ सकते हो आराम से। मेन आपको मैंने बता दिया कि कल से यहाँ पे ऑफिशियल बताया गया है, हायर एजुकेशन एचपी की तरफ से ये नोटिफिकेशन है दोस्तों। Okay, director of higher education Shimla की तरफ से नोटिफिकेशन है ऑफिशियल, कल का नोटिफिकेशन है। ओके, तो ये आप देख लो। और अभी मैं आपको बता दूं एक और कि यहाँ पे दोस्तों डेट शीट किस किस की आई हुई है, ठीक है। तो दोस्तों डेट शीट जो है वो आई हुई है आपकी B A B S C B com, B A B S C B com old batch की भी आ चुकी है, न्यू बैच की भी आ चुकी है, चाहे 2015 बैच है, चाहे वो आपका न्यू बैच है, कोई भी बैच है, ओल्ड बैच है, कोई भी बैच है। ओके, जो डेट शीट आ चुकी है B A B S C B com तीनों की। इसके अलावा B C A, B B A, B F A, honours Sanskrit, Sanskrit नहीं शास्त्री, शास्त्री की भी डेट शीट आ चुकी है। मतलब बहुत सारी डेट शीट दोस्तों इन्होंने कल जारी कर दी हैं। तो उन सभी डेट शीट का लिंक आपको मैं क्या करता हूँ कि आ, वीडियो का ऊपर आपको आई कार्ड में लिंक दे दूंगा, आपको वहीं पे जाना है और डाउनलोड आप कर सकते हो मेरे Telegram चैनल से। और उसकी डिस्क्रिप्शन में अभी लिंक मैंने दिया हुआ है, ठीक है। बट डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड नहीं हो रहा है क्योंकि वहाँ पे दिक्कत ये है कि नोट उन्होंने वेबसाइट बंद कर दी होगी Hpu ने, और वो अभी लिंक नहीं चल रहा है, वो तभी चलेगा जब वेबसाइट ओपन होगी। बट आप मेरे Telegram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हो उनको, ठीक है। सभी की सभी वहाँ पर अवेलेबल अवेलेबल मैंने करवा दी हैं, ओके, जितनी भी डेट शीट है। तो ये ध्यान से देखना, B A, B S C, B com, B B A, B C A, B F A, honours, Shastri, old plus new batch सभी की वहाँ पे अवेलेबल हैं, ओके। और पीजी वाले कमेंट करना अगर जाना चाहते हैं एग्ज़ाम के बारे में थोड़ा बहुत, तो कमेंट करके बताना, फिर मैं वीडियो बनाऊंगा, ओके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.